नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथाय ते नमः। प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सबका पुनर् एक बार स्वागत है। मैं doctor Chandan Kumar Mishra, assistant professor, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से उपस्थित हूँ। आप सबके लिए पुनः उच्चतर माध्यमिक कक्षा के पाठ्यक्रम अंतर्गत वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम अंतर्गत पुस्तक क्रमांक दो, सप्तदश पाठ Hirnaygarbh suktm भाग दो के अध्ययन के लिए। इसका प्रथम मंत्र इस प्रकार है। हरि ओम हिरण्यगर्भः समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसीत् सदाधार पृथिवीन्द्यामुते मां कस्मै देवाय हविषा विधेम। पदपाठ इस प्रकार है। हिरण्यगर्भः सम अवर्तत अग्रे भूतस्य जातः पतिः एक आसीत् सः दाधार पृथिवीं द्याम् उत इमां कस्मै देवाय हविषा विधेम। मंत्र का सरलार्थ हम देखते हैं। प्रजापति ही प्रथमः उत्पन्नः देवः, उत्पन्नात् परमेव जगतः स्वामी अभवत्। सः द्युलोकं विस्तीर्ण पृथिवीलोकं च धृतवान्। तं विहाय कं हविषा पूजयेम अथवा प्रजापतिं हविषा पूजयेम। इस मंत्र में प्रजापति के स्वरूप का वर्णन करते हुए कहा गया है कि विराट पुरुष के द्वारा सृष्टि प्रारंभ के पूर्व सृष्टिकर्ता के रूप में सर्वप्रथम हिरण्यगर्भ उत्पन्न हुए। अतएव वे संपूर्ण जगत के अधीश्वर हुए। उन्होंने द्युलोक और इस पृथ्वीलोक को धारण किया। अतः इनके अतिरिक्त हम किस देवता के लिए हवि प्रदान करें? अथवा मंत्र में कस्मै शब्द आया है, क संज्ञक प्रजापति होता है, अथवा इसलिए कहा गया अथवा क नामक प्रजापति देवता के लिए हम सब हवि प्रदान करें। द्वितीय मंत्र की ओर हम अग्रसर होते हैं। द्वितीय मंत्र Hirnaygarbh सूक्त का मूल पाठ इस प्रकार किया जाता है। य आत्मदा बलदा यस्य विश्व उपासते प्रशिषं यस्य देवाः यस्य छायामृतं यस्य मृत्युः कस्मै देवाय हविषा विधेम।
यह मूल मंत्र हुआ। इसका पदपाठ इस प्रकार है। यह आत्मदाः बलदाः यस्य विश्वे उपासते प्रशिषं यस्य देवाः यस्य छायां ऋतं यस्य मृत्युः कस्मै देवाय हविषा विधेम। यः Hirnaygarbhः प्राणदाता बलदाता अस्ति, यस्य आदेशः सर्वैः देवैः परिपाल्यते, यस्य छाया अमृतं, यस्य छाया मृत्युः, तं विहाय कं हविषा पूजयेम अथवा प्रजापतिं हविषा पूजयेम। ऐसा सरलार्थ इस मंत्र का है। मंत्र में कहा गया कि जिस प्रजापति ने जीवात्मा को दिया है, बल दिया है, जिनकी आज्ञा सभी देवता मानते हैं, जिनकी छाया अमृत रूपिणी है और जिनके अधिकार में मृत्यु भी है, उनके अतिरिक्त मैं किस देवता के लिए हवि प्रदान करूं अथवा क संज्ञक उन प्रजापति देवता के लिए ही हवि प्रदान करूं। ऐसी चर्चा इस मंत्र में आती है। अग्रिम मंत्र है, यः प्राणतो निमिषतो महित्वैक इद्राजा जगतो बभूव यैषे अस्य द्विपदश्चतुष्पदः कस्मै देवाय हविषा विधेम। यह मूल मंत्र है। इस पद मंत्र का पदपाठ इस प्रकार है। यः प्राणतः निमिषतः महित्वा एकः इत राजा जगतः बभूव यः ईशे अस्य द्विपदः चतुष्पदः कस्मै देवाय हविषा विधेम। मंत्र का सरलार्थ इस प्रकार है। यह Hirnaygarbhः स्वमहिम्ना श्वास प्रश्वास हारकारिणाम अभिलक्ष्य चलमकारिणाम मनुष्याणां गतिशील प्राणिजगतः एकाकी एव राजा अभूत्, यश्च पादद्वयविशिष्टस्य पादचतुष्टयविशिष्टस्य च ईश्वरः तं विहाय कं हविषा पूजयेम अथवा प्रजापतिं हविषा पूजयेम। इस मंत्र का भावार्थ इस प्रकार है, जो अपनी महिमा से दर्शनेन्द्रिय एवं गतिशक्ति संपन्न जीवों के अद्वितीय राजा हुए हैं और जो इन द्विपदों, द्विपाद कहते हैं मनुष्यों को, उनके दो पाद हैं अतएव, एवं चतुष्पदों पशुओं के लिए चतुष्पद पद का प्रयोग इस मंत्र में किया गया है, क्योंकि पशुओं के चार पाद होते हैं। ऐसे द्विपदों और चतुष्पदों के स्वामी हैं, ऐसे कसंज्ञक प्रजापति देवताओं को हम हवि से पूजा करें। पुनः अग्रिम मंत्र है, यस्येमे हिमवन्तो महित्वा यस्य समुद्रं रसया सहाहुः यस्येमाः प्रदिशो यस्य बाहू कस्मै देवाय हविषा विधेम। मूल मंत्र इस प्रकार है। इस मंत्र का पदपाठ हम जानते हैं। यस्य इमे हिमवन्तः महित्वा यस्य समुद्रं रसया सह आहुः, यस्य इमाः प्रदिशः यस्य बाहु इति कस्मै देवाय हविषा विधेम। मंत्र का सरलार्थ अध्ययन करते हैं। यस्य महिम्ना हिमवन्तः पर्वताः स्थिताः नद्यः सागराश्च उत्पन्नाः इति कथ्यन्ते। यस्य महिम्ना दिशः बाहुस्वरूपाः तं विहाय कं हविषा पूजयेम अथवा प्रजापतिं हविषा पूजयेम। इस मंत्र का भावार्थ इस प्रकार है। मंत्र में कहा गया, जिनकी महिमा से ये सब हिमाच्छन्न पर्वतादि उत्पन्न हुए हैं, यह सप्तसागरा धरित्री जिनकी सृष्टि कही जाती है और ये दिशाएं जिनकी भुजाएं हैं, दिशाएं भुजा स्वरूप हैं जिनके, ऐसे प्रजापति देव के लिए हम हवि के द्वारा इनकी पूजा करें। अग्रिम मंत्र है, ये नद्यौरुग्रा पृथिवी च दृढ़ा ये न स्वस्तभितं ये ननाकः यो अंतरिक्षे रजसो विमानः कस्मै देवाय हविषा विधेम। यह मूल मंत्र है। इसका पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। ये न द्यौः उग्रा पृथिवी च दृढ़ा ये न स्वरिति स्वः स्तभितं ये न नाकः यः अंतरिक्षे रजसः विमानः कस्मै देवाय हविषा विधेम। इस मंत्र का सरलार्थ आपके पाठ में इस प्रकार दिया गया है। येन द्युलोकः उग्रः कृतः पृथिवी च दृढ़ा कृता स्वर्गलोकः आदित्यलोकश्च येन लब्धः यः अंतरिक्षे जला जलपरिमाणकारी तं विहाय कं हविषा पूजयेम अथवा प्रजापतिं हविषा पूजयेम। जिन्होंने द्युलोक और पृथ्वीलोक को दृढ़ता से स्थापित किया, जिन्होंने स्वर्ग और आदित्य को स्तब्ध किया है और जो अंतरिक्ष लोक में जल के निर्माता हैं, ऐसे प्रजापति देवता के अतिरिक्त हम किस देवता की पूजा करें? मूलतः हम प्रजापति देवता के लिए हविष से पूजा करें, हविष प्रदान रूपी यज्ञ कर्म से प्रजापति की आराधना करें। ऐसी चर्चा इस मंत्र में प्राप्त होती है। इसके साथ ही द्वितीय भाग पूर्ण हुआ। धन्यवाद।